ये वीडियो है सब टीवी के सारे फैंस के लिए और सब टीवी के रिलेटीड एक इंपोर्टेंट अब्डेट है जिसके बारे में हम ये वीडियो में बात करने जा रहे हैं कई महीनों पहले आप लोगों को बताया था कि सोनी पिक्चर्ज नेटवर्क के जो बॉसेज हैं अलगर एक चैनल के वली वो सोनी का बॉस हो सब टीवी का बॉस हो वो बदल चुके हैं और उसी गरके इतने बड़े बड़े चैनल आप पूजय को मिल रें हैं जैसे कि सोनी टीवी रिवैंप होने वाला एक तरवी शोज सो वापस लेकर आने वाले तो इस तना से जो वेल्जी गोर्वर स्टेटेजित और नेजे जौनों की बदल रही है जैसा की हम लोग जानते ही है जो पुराने head थे Sony Pictures Network के N.P. Singh वो रिटायर हो गए है और उसी के साथ हमें नए head देखने को मिले थे गौर बैलर जी जो कि Star Wars को संभाल चुके है अब उसी के साथ हमें SubTV की programming में leadership में एक और बड़ा change देखने को मिलता है बिगोज रिसेंटली निमीशा पांडे creative professional है जो की television industry में काफ़ी बड़े काम कर चुकी है इनको हायर कर लिया गया है SubTV channel पे as the programming head मैं आप लोगों को बता दूँ इससे पहले क्या कुछ कर चुकी है तो गए Z5 जो OTT एप है वहाँ पे जो भी original सामान बनता है उसको ये oversee कर चुकी है Chief content head रह चुकी है Z5 Originals की चार साल तक कई famous production जैसे की Balaji Telefilms जो इतकपूर वाली production है Fireworks production जो की CID वाली production है Directors Gut जो की अनुपमा ये रिष्टा वाली production है इनके साथ कई साल तक काम कर चुकी है Alt Balaji जो की Balaji वालों का ही OTT app है वहाँ पर भी काम कर चुकी है Even Netflix India जैसे बड़ी चीजों पर भी काम कर चुकी है 20 साल का इनके experience रहा है अलगलग चीजों में TV shows पे web series को produce हो गरा करना हर चीज में अब यहाँ पर SubTV पे इनका काफी important role होने जा रहा है इनका जो role है basically जैसा कि मैंने आपको उता है वो programming head का role होने वाल है इनका main aim रहेगा main इनका job रहेगा कि SubTV पे किस तरह के programs लेकर आने है SubTV पे किस तरह के shows चलेंगे कौन से शो को लेकर आने कौन से शो को नहीं लेकर आना जो main job होती है programming head की वो ये करा करेंगी SubTV पे और इनके सर पे अब सब कुछ है अगर ये अच्छी तरह से बढ़िया बढ़िया shows को वापस लेकर आती है या फिर नए वाले comedy shows बढ़िया बढ़िया बराती है तो बहुत जीदा मजे हो जाएंगे लेकिन अगर नहीं लेकर आती तो यहाँ पर SubTV के fans की जो expectations है उनपे पानी फिर जाएगा आने वाले दिनों में पता चलेगा इनका जो काम रहता SubTV पे कैसा रहेगा आने वाले महीनों में कौन से नए shows को green lit करती है या फिर कई सी पराने शो को वापस लेकर आती है नहीं लेकर आती आने वाले दिनों में इनके काम के बारे में हमें और पता चलेगा अब यह के लिए आप लोग बताईए क्या कर देखना चाहेंगे SubTV के revamp में और ऐसे बाग की सारे upcoming updates SubTV के revamp के लिए इसलिए आपको हमारी चैनल पे देखने को मिलते ही रहेंगे उसके लिए आमने बस हमारी चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब और साथ में जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसे दबा कर ओल पे क्लिक कर लेना है वीडियो को लाइक भी कर दीजे शेयर भी कर दीजे सारे फैंस के साथ आंगे उन्हें भी ये खबर के बारे में पता चल जाए फिराल के वीडियो में इतना ही मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में अभी के लिए चलता हूँ गुडबाई